गिरीडी और हजारी बाग से तालुक रखने वाले 33 मजदूरों ने साउथ अफरिका के माली से अपने वतन वापसी के गुहार लगाई है सोशल मीडिया के माध्यम से सभी मजदूरों ने भारत सरकार वर जहार्खन सरकार के नाम त्राहिमाम संदेश भेजा है कमपनी की ओर से पिछले तीन महीने का वेतन नहीं मिलने से दाने दाने के लिए यह मोहताज है बता दें कि यह कोई पहला मौका नहीं है जब दलालों के चक्कर में पढ़कर गरीब तबके की लोग विदेशों में फस जाते हैं इसके पहले भी ऐसे कई मामले सामने आए हैं इस मामले में भी ब्रोकर ने इन मजदूरों को जादा पैसा कमाने का लालच दे कर साउथ अफरिका के माली पहुचा दिया लेकिन जब वहां काफी कम महिनताने पर काम कराया जाने लगा तो मजदूर खुद को ठगा महसूस करने लगे और वतन वापसी की अब गुहार लगा रहे हैं आपको बता दे कि हजारी बाग जिला के 19 मजदूर हैं और गिरेडी से 14 मजदूर वहां फसे हैं कि दुआर के दुआरा माली बमा को साथ अपरिका आये हुए थे जो की बोला गया था कि जो कंपनी का रूल है उसी परकार से काम करना है और उसी परकार से पेमेंट दिया जाएगा लेकिन आज हम लोगों के बीच आज समस्या चार महिनों से पेमेंट नहीं मिल पा रहा है और हम लोगों का जो ठेकेदार था वो आज इंडिया भाग गया है इस बात का जब हम लोगों को पता चला तो कंपनी वालों से हम लोगों ने बात करने का थोड़ा परस्ताव रखा और साहब से मिला तो company वालों ने बोला कि हम इसमें कुछ ने कर सकते हैं ये चीज आप लोग की आपसी मामला है आप लोग खुद सुल्जा लो और जब हम लोग payment के विशे में इंडिया कोल करके उनके ठिकेदार को अपने ठिकेदार को जब बोल रहे हैं तो वो उल्टा हम लोगो धमकी दिया जा रहा है लेकिन मैं company से यही बोलना चाहता हूँ कि जिस समय हम लोग जारखंड से आ रहे थे हैं उस समय आपका टिकेट और बीजा कलपत्रू का दिया गया था तो आज आप लोगो को क्यों नहीं help कर रहे हैं तो इसमें company वालों ने हम लोग पे कोई बात नहीं कर रहा है आज हम लोग के पास ना खाने का कुछ समान है और ना किसी परकार से और किसी चीज का हम लोग सभी लोग एक रूम में सभी लोग रह रहे हैं किसी तरह और खाना खा रहे हैं जो की एक दिन के लिए रासन बचा हुआ है अता आप सभी मीडिया परभारी एवं भारत सरकार तो अरकम सरकार से अपील है कि हम लोगों को वतन वापसे की जाए. News Wing के ले Gheredi से Manoj Kumar Pintu की रिपॉर्ट. Gheredi is a small place and we have like very less facilities in terms of education and this kind of infrastructure. It came to our mind that basically there should be good opportunities for the students of Gheredi, those who are leaving the town and going outside for their higher studies and their education. I wanted my son to start with the coding classes, so I researched it online, I got through all the reviews and everything. Then I got in touch with the White Hat representatives and I was very happy with the progress and all how he was doing. So then I thought that why not to implement it in our school so that all the students are able to learn, you know, this thing. I started coding because we can make our thoughts real, we can interact with the computer. White Hat Junior is helping me to create a web browser. And I think on this part White Hat is actually leading, you know, on this coding platform. It is definitely a very good platform and one should implement in every school.